ऊपरी स्तरों से सोयाबीन भले ही काफी नीचे आया है, लेकिन अब सरसों रिकॉर्ड हाई पर कारोबार कर रहा है। ncdex पर सरसों में तेजी देखने को मिल रही है। ncdex पर सरसों सितंबर वायदा में 8600 का स्तर देखने को मिल चुका है। तंग सप्लाई और त्योहारों पर मजबूत डिमांड से सरसों की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है। ncdex पर सरसों का भाव ऑल टाइम हाई पर है। तंग सप्लाई और मजबूत डिमांड से इसकी कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है। त्योहारों पर सरसों तेल की डिमांड और मजबूत रहने की संभावना जताई जा रही है। वहीं पिछले सीजन में फसल करीब 10% कम रही थी। नई फसल आने में अभी लगभग 6 महीने का समय बाकी है। सरसों का कैरी फॉरवर्ड स्टॉक भी काफी कम है और कैटल्स फीड के लिए सरसों खली की मांग काफी मजबूत है। इन्हीं सब कारणों से सरसों की कीमतों में जोरदार तेजी देखने को मिल रही है। वहीं ncdex पर सरसों पर नजर डालें तो सरसों ने एक हफ्ते में 5%, एक महीने में 10%, 3 महीने में 22%, इस साल अब तक 47% और एक साल में 56% और 3 साल में 110% का रिटर्न दिया है। वहीं बाजार की जानकार rupa mehta के मुताबिक सरसों की कीमतों में 9000 तक के स्तर देखने को मिल सकते हैं, यानी कि सरसों में अभी तेजी का रुझान जारी रह सकता है। Bureau report, Market Times TV.